आपके लिए चप्टर नमबर थर्ड का पार्ट टू तो चलिए शुरू करते हैं आज का मारा सबसे पहले टॉपिक है गुडविल तो गुडविल इस वैल्यू आफ रेपिटेशन ऑफ फर्म इन रिस्पेक्ट ऑफ प्रॉफिट्स एक्सपेक्ट इन फ्यूचर ओवर एंद इसके बाद बात कर लेते हैं गुडविल के वैल्यूइशन की तो गुडविल का वैल्यूइशन नॉर्मली त्री टाइप से किया सकता है जिसमें पहला है एवरेज प्रॉफिट मयेतेड्द दूसरा है इसमें कोई भी डिफरेंट डिफरेंट नहीं है जबकि capitalization method की बात करें तो इसमें capitalization of average profit method होता है और capitalization of super profit method भी होता है average profit की calculation के लिए हमें जो steps करनी पड़ती है उनमें सबसे पहले step होती है calculation करनी पड़ती है net profit की क्योंकि जो net profit कभी-कभी question में दिया होता है उसमें abnormal profit add होता है और abnormal loss यहां पर minus किया जा चुका होता है तो उनका adjustment करनी की दुरूत पड़ती है second number पर average profit का formula लगाया जाता है जो की होता है total of profits जो की भी profits गिये हैं उनका सबका total कर लिया जाता है और उसके बाद उसको divide कर दिया जाता है number of year से इसके बाद third step में formula लगाया जाता है goodwill निकालने के लिए तो goodwill का formula हो जाता है average profit into number of year purchased इस concept को अब हम एक illustration की दूरू समझ लेते हैं जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 13 14 14 15 15 16 16 16 17 17 18 का profit दिया हुआ है और इसके अलाब है इनके सामने ही इनका जो profit है वो दिया हुआ है यहाँ पर जो bracket में दी हुई है amount 15 16 के लिए जो कि 60,000 की बताई गई है यह loss है उस यह का और नीचे additional information में बताया है कि 2016 में एक fire की बज़े से जो था एक loss हो गया था जो की रुपीज 3 लेक का था जबकि insurance company ने 70,000 का insurance claim जो एकसेप्ट कर लिया था इसके अलाबा कॉशन में यह भी बताया गया है तो 13 14 में 14 15 में कुछ भी adjustment नहीं था नार्मली profit को लिया जाएगा लेकिन 15 16 में जो था वो इसमें 60,000 का जो amount है उसको यहां पर शो किया जाएगा क्योंकि जो 60,000 का amount है यह loss का amount है और इसके बाद जो abnormal loss था वो इसमें add किया जाएगा मतलब plus कर दिया जाएगा जो कि 2,30,000 का है 2,30,000 यहां पर plus का है जबकि 60,000 minus का है तो इसको solve करेंगे 1,70,000 आ जाएगा जो कि plus में आएगा इसलिए भी profit हो जाएगा इसके बाद 16 17 का profit डाल दिया जाएगा और 17 18 का भी profit डाल देंगे जो कि 2,50,000 होगा लेकिन इसमें abnormal gain पहले से ही included है 80,000 का तो इसको minus कर दिया जाएगा इन सब का total अगर कर लेंगे तो यह हो जाएगा 13,90,000 जो कि पूरे के सभी years का total कर लिया गया है इसके बाद average profit का formula लगा दिया जाएगा 13,90,000 divided by 5 क्योंकि 5 years का हमें पर question में profit दिया जो कि goodwill का formula लगा देंगे यहां पर जो कि हो जाएगा average profit into number of year purchased average profit निकाल चुके है number of year purchased 3 दिये हुए question में तो उसके according solve करेंगे तो यह हो जाएगा 8,34,000 इसी तरीके से illustration number 4 में देख सकते हैं इसमें 15,16,17,18,19 का profit दिया हुआ है जो कि 40,000,60,000 1,00,20,000 का loss दिया हुआ है औ 1,50,000 का profit दिया हुआ है इसके अलाबा 2 profit के यहां पर adjustment भी करने है जो कि 31st मार 2016 को एक asset जिसकी original cost 2,00,000 की थी उसको book value 1,50,000 की थी was sold worth 1,24,000 तो यहां पर book value थी 1,50,000 की लेकिन इसको बेच दिया गया 1,24,000 का तो यहां पर जो difference का amount हो जाएगा वो हो जाएगा loss लाबा यह भी बताया गया है 1st April 2017 को two computers purchase किये गया थे जो की 1,00,000 के थे और इनको गलती से traveling excellence मान करके debit कर दिया गया था जिन पर depreciation भी charge करना था जो की 20% की rate से return down value method पर इसे charge करना था इस question को solve परने के लिए सबसे पहले तो इसका profit adjust कर लिया जाएगा चुकि 15 में कोई भी adjustment नहीं था तो 40,000 हो जाएगा इसके बाद 16 में 60,000 का profit question में given था और 26,000 का हमने loss इसमें debit किया होगा जो कि abnormal loss है इसलिए इसे add कर लिया जाएगा तो इस तरीके से 86,000 हो जाएगा इसके 2018 में 20,000 का यहां पर loss दिया हुआ था वो डाल देंगे और question में यह बताया गया था हमने 1st April 2017 को हमने 2 computer करी दे थे जो की 1 lakh के थे जिनको हमने traveling excellence मान करके debit कर दिया तो इसको बापिस add कर लिया जाएगा क्योंकि 1st April 2017 को करीदा था इसलिए यह year 2018 में fall करेगा इसलिए यहां प यहां पर सबको जब हम adjust करेंगे तो यह हो जाएगा 60,000 तो यह 60,000 का profit बन जाएगा इसके बाद 2019 में यहां पर 1,50,000 का profit question में दिया हुआ है लेकिन जो last year हमने computer का हमने treatment किया था तो computer का treatment करते समय 1 lakh का computer था उसमें से 20,000 का last year depreciation लगा दिया तो अब वो बच्छा होगा 80,000 क तो 80,000 पर 20% के तरह निकालेंगे तो यह हो जाएगा 16,000 तो इस year में 16,000 का depreciation यहां पर charge कर दिया जाएगा सभी के सभी profits की calculation करने के बाद average profit का formula लगा दिया जाएगा चुकि यहां पर 5 years का profit है तो यह हो जाएगा 40,000 86,000 plus 1 lakh plus 60,000 plus 1 lakh 34,000 और divided by 5 कर दिया जाएगा जो कि solve कर formula लगा दिया जाएगा 84,000 multiply by 150 upon 100 जो कि हो जाएगा 1 lakh 26,000 यहां पर 150 upon 100 इसलिए किया गया है क्योंकि question में हमें यह बताया गया है कि जो goodwill है उसकी valuation 150% of the average annual profits के बराबर करनी है इसी तरीके से illustration number 5 में बताया गया है कि जो goodwill के valuation करनी है वो 80% of the average annual profit के बराबर करनी है जो कि previous 3 year या 4 year का profit जो भी जाधा होगा उसके according करनी है और जैसा भी दिया हुआ है उसके according हम यहां पर सबसे पहले तो profit निकालेंगे जो कि average profit निकालेंगे और average profit 3 year के लिए भी निकालेंगे और 4 year के लिए निकालेंगे तो 3 year जो लेंगे वो just 2017 से just before के लेंगे तो पहला हो जाएगा 17 का, दूसरा हो जाएगा 16 का और सीतरा हो जाएगा 15 का, इस तरीके से इन profits को लेते हुए इनका total कर लिया जाएगा और दूसरी तरफ 4 year का profit जो की दिया हुआ है वो 4 year का profit साथ में लेकरके उनको add कर लेंगे इसके बाद average profit निकाल लिया जाएगा, जब 3 year के according निकालेंगे तो 3 year के profit का total 3 से divide कर दिया जाएगा और 4 year के average निकालेंगे तो 4 year के profit का total 4 से divide कर दिया जाएगा, जो की निकल करा जाएगा 92,000 और 93,500 तो 92,000 यहां पर average profit 3 years का कम है, जबकि average profit 4 years का ज्यादा है, तो इसलिए जो goodwill निकाली जाएगी, वो average profit 4 years के according निकाली जाएगी और तो 93,500 का यहां पर 80% निकाल देंगे, जो की निकल करा जाएगा 74,800 और यहीं पर आंसर कतम हो जाएगा इसी तरीके से यहां पर illustration number 6 में देख सकते हैं, यहां पर दिया हुआ है profit 1st year में दिया हुआ है 14, 15, 16, 17 का दिया हुआ है जो 50,000 दिया हुआ है, 1,20,000 का दिया हुआ है, 1,80,000 का दिया हुआ है और साथी साथ loss दिया हुआ है last year के profit में 2017 में 70,000 का इसके बाद नीचे additional information में बताया गया है कि 1st April 2016 को एक motorbike purchase की गई थी जो की 50,000 की थी और इसको traveling expense मान करके debit कर दिया गया जिस पर depreciation charge करना था 20% per annum के according और यहां पर calculate करनी है हमें goodwill तो three year का profit दिया हुआ है उसको तो normally यहां पर add कर लिया जाएगा लेकिन जो last 2017 का profit दिया हुआ है उसको हमें adjust करना पड़ेगा क्योंकि 70,000 का loss दिया हुआ है इसमें 50,000 की हमने जो purchase कर ली है जो motorbike purchase की थी उसको हमने traveling expense बानके debit कर दिया तो इसको हम add करेंगे 70,000 का है loss इसमें 50,000 add करेंगे तो यह बचे का minus का 20,000 means 20,000 का यह हो जाएगा loss अब इस loss में हमें add करना है depreciation जो की 50,000 का निकालेंगे 20% की rate से जो की हो जाएगा 10,000 तो 20,000 और 10,000 तो 30,000 का loss हो जाएगा जो की यहां पर adjustment करते समय इसको हमने निकाल लिया है अब इसको हम add कर लेंगे अब 50,000, 1,20,000 और 1,80,000 को add कर लिया जाएगा और इसमें से 30,000 को minus कर दिया जाएगा 2 years purchase करना है मैं question में दिया हुआ है तो उसके according कर देंगे तो यह निकल करा जाएगा 1,60,000 और इस तरीके से इस question को भी complete कर लिया जाएगा अब आपको complete करना है question number 326 अगर आपको कहीं पर कोई problem आ रही है तो आप उसे comments यत रूप हो सकते हैं मैं कोशिश करूँगा ताकि उसका जल्दी से जल्दी reply कर दूँ अगर वीडियो पसंद आए तो like कीजिए subscribe कीजिए share कीजिए मिलते हैं next video में तब तक के लिए good bye